हेलो वेलकम फ्रेंड्स मेरा नाम है अभीशेख सर्मा और मैं हूँ आपका ओनलाइन ट्विटर आज मैं आपको तैली में लेसन नंबर 13 में मैं आपको बताऊंगा क्रेडिट नोट के अंट्री क्रेडिट नोट हम लोग कप करते हैं जैसे माल लिजे आपने कोई प्रोड़ट सेल किया और प्रोड़ट सेल करने के बाद यदि उसमें से कुछ प्रोड़ट आपको वापस मिल जाता है वो जो सेल्स है वो आपको जो सेल किया वो प्रोड़ट ह पूरू आपको वापस मिल जाता है तो हम लोग उसकी entry credit note में करते हैं मतलब बेका हुआ माल यदि वापस आ जाए पूरा का पूरा या अधूरा या कैसा भी एक टिहाई तो आप उसकी entry credit note में करेंगे credit note होता है sales return के यूज के लिए तो मैंने account information पर यह जाने के बाद सबसे पहले यह जो account information है इस पर जाने के बाद layers create करा पहला layers मैंने बनाया purchase का purchase account जो purchase account में जाएगा उसके बाद sales का laser बनाया sales account का जो sales account में जाएगा उसके बाद तीसरा laser बनाया sales return का जो sales account में ही जाएगा उसके बाद मैंने एक company का नाम बना लिया मालीजे PK private limited जो sundry creditor में हमनों डालते हैं जिसे हम purchase करेंगे और मैंने एक SK private limited का laser बनाया जो sundry debtor में डालते हैं डैपिटर में जिससे हम sale करेंगे जिसे हम sale करेंगे product उसके बाद हमें क्या करना है inventory information पर आना है inventory information में store groups को हमें create करना है इसमें हम company का नाम डाल देते हैं मालीजे no किया उसके बाद back आना है back आना है unit of major पर जाना है इसमें create करना है जैसे मैंने PCS piece डाल दिया और इसकी full form यहां लिख दिया उसके बाद हमें items create करने है items में गया और मैंने आप डाल दिया no kia cell phones जो no kia में और piece में जाएगा select कर लिया मैंने under unit को उसके बाद accounting voucher पे गए और purchase का पहले ही laser खुला हुआ है मैं purchase करूँगा मैंने 786 मैंने reference number यानि की bill number डाला party में मैंने PK private limited P4 purchase और S4 sale तो मैंने PKS के लिख दिया तो PK private limited जो supplier है उसका address उसका sale text नमबर डाल सकते हैं मैंने purchase किया PK private limited से no kia cell phone जो मेरे पास present में 0 piece है मैंने no kia का cell phone 30 piece purchase किये और एक cell phone मुझे 15,000 रुपे का मिला 4,50,000 रुपे मतलब 4,50,000 रुपे का total मैंने purchase किया मैं यहाँ पे बिंग आप purchase ऐसे भी डाल सकता हूँ और मैं यहाँ पे ऐसे भी लिख सकता हूँ purchase no kia cell phones with rupees कितने रुपे का 450,000.000 पैसे के लिए slash hyphen इसका मतलब मैंने no kia का cell phone खरीदा 4,50,000 रुपे का उसके बाद हम F8 का button प्रेस करेंगे यह sales का है, sales के लिए यदि आप purchase पे हैं तो यहाँ पे देखिए F8 लिखा है sales के लिए तो मैंने इस पे क्लिक करा, sales का voucher आगया अब sales के voucher में मैंने डाल दिया 01234, यह bill number हो गया party में मैंने SK private को select कर लिया उसके बाद dispatch होता है जिस दिन packing होती है order होता है जिस दिन order आता है buyer होता है जिस दिन खरीदने वाला लेके चला जाता है तो मैं उसके पुरी detail फीड कर सकता हूँ चाहूँ तो sales account मैंने select कर लिया और Nokia cell phone में रुपे 30 piece है मैंने उसे select कर लिया 30 piece में से suppose that मैंने 20 piece sale कर दिये 15,000 रुपे के इसाब से मैंने अभी purchase किया था मैंने 17,000 रुपे के इसाब से sale कर दिया तो total 3,40,000 रुपे price आ गया 20 piece के यहाँ पर narration में डाल सकता हूँ जैसे मैंने आपर narration डाला sell on Nokia sell phones with rupees 3,40,000.00 decimal के लिए पैसे के लिए मैंने यूज करा decimal के बाद की value तो यहाँ पर मैंने 3,40,000 रुपे का sell कर दिया 20 piece अब पता चला कि जो 20 piece मैंने sell किया उसमें से उनका ये कहना था कि जो 5 piece आपके है cell phone के वो सही से work नहीं कर रहे है on नहीं हो रहा है या किसी भी टाइप की problem है damage है तो उस condition में उन्होंने मुझे 20 piece में से 5 piece return कर दिया और return करने के बाद मुझे अपने इस voucher में किस जगह entry करनी होगी credit note में लेकिन credit note इसमें disable है ये work नहीं कर रहा है मैं इस पे click करता हूँ तो ना credit note डेबिट note नहीं चल रहा है उस condition में मुझे क्या करना होगा मुझे करना होगा F12 का button sorry F11 का button प्रेस करना होगा आप F11 प्रेस करेंगे ऐसा option आजाएगा या तो आप यहां पे भी features पे जाके click कर सकते हैं ऐसा ही option आजाएगा इसमें आपको enter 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 ऐसी करके आपको यहां आना है जब यहां पे आएंगे तो यहां कहरा है कि क्या आप use करना चाते है क्या आप activate करना चाते है debit credit note को मैंने कर दिया जी हाँ yes अब यहां पे कहरा है क्या आपको credit note maintain करना है yes क्या आपको debit note maintain करना है टोट में एंट्री करनी है तो इसमें भी कर सकते हैं. आपको बार बार जाके अक्टिवेट नहीं करना होगा, तो इसलिए तीनों मोड को एक साथ ही एक्टिवेट कर दिया. एक्टिवेट करने के बाद आप देखेंगे कि credit note भी चल गया है और debit note भी चल गया है अब क्या है कि अगर credit note में आपको entry करनी है तो आपको क्या करना होगा यहां पे या तो click करिए या तो debit note में entry करनी है या तो यहां click करिए लेकिन अगर आपको यहां पे जाना है इस बटन स से सोट कट कीछे तो F8 हमेशा सेल के लिए होता है डेबिट क्रेड़ नोट नहीं आ रहा है तो क्रेड़िट नोट लाने के लिए F8 के नीचे दो लाइनिंग खिची हुई है मतलब अंडर लाइन है इसके लिए आपको मतलब है कि कंट्रोल का बटन और प्लस F8 का बटन जब करेंगे तो क्रेड़िट नोट आ जाएगा तो यह कंट्रोल के लिए इन्होंने यह अंडर लाइन डाल लगा है जहां जांडर लाइन है कंट्रोल के बटन से वह आपसन क्हुलेगा कंट्रोल के साथ तो मैंने कंट्रोल एफियर दवाया क्रेडिट नोट आ गया बिल नमबर मैंने डाल दिया सबोज़ एट चार सो चैसी और उसके बाद एंटर प्रेस करा जहां पर मैंने एसके प्राइवल लिम्टेट को बेचा था तो पांच पीस मैंने यहां से लेट करा, सत्रह हजार रुपे के हिसाफ से मैंने उसे सेल किया था, उसी रेट में मुझे वापस मिल गया, जाइसी बात है, ज्यादा में तो खरीदूंगा नहीं, कम में बेसा खरीद सकता हूँ, लेकिन जितने एमाउंट में मैंने सेल किया, उतने एमाउंट में मुझे वापस मिल गया, तो यह मैंने पांच पीस लॉट आ लिया, अब मैं यहां पर लिख सकता हूँ, सेल्स रिटर्न, नोकिया, सेल फोन, विद रुपेज, 85,000, dot double zero, decimal के लिए, तो मैंने इसमें लिख लिए कि मुझे सेल्स रिटर्न हुआ है, और नोकिया के सेल्फोन, जिसकी प्राइज है, 85,000, तो अब क्या है कि मैंने यह क्रेड नोट में एंट्री कर दिया, लेकिन मुझे पता कैसे चलेगा, वो पीस वापस आ गए है, तो मैं यहां से नीचे जाओंगा, इस्टोक सम्वरी का एक उप्सन दिखाई दे रहा है, इस पे आप एंटर प्रेस करेंगे, तो यहां नोकिया दिखाई दे रहा है, इसमें एंटर प्रेस करेंगे, तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपने 30 पीस खरीदे 15 पीस सेल किया 15 पीस बचा है लेकिन अभी भी इसमें ये दिखाई नहीं दे रहा कि return हुआ है तो इसके लिए आप एक बार और एंटरफेस के लिए यहाँ पे आगया 30 पीस टोटल थे आपने 20 पीस सेल किया 5 पीस आपको वापस मिल गया इसलिए 15 पीस बचे हैं क्योंकि देखिए माइनस 5 लिखा है तो इसका मतलब यह शो कर रहा है कि 30 पीस में से 20 पीस सेल किया 5 पीस वापस आए 15 पीस टोटल बचे हैं तो इस तरीके से आप स्टॉक संबरी में जाके उसके स्टॉक को से मलब चेक कर सकते हैं और एकाउंटिंग वाउचर में जाके उसकी एंटरी को चेक कर सकते हैं और डिस्पले में जाकर आप जो भी entry कर चुके हैं उस entry को आप यहाँ पे दुबारा return में देख सकते हैं देखिए यह देखिए पहली entry थी मेरी purchase उसके भाद मैंने किया sale उसके बाद मैंने किया credit note में entry तो यहाँ पे देखिए सभी की एंट्रियां यहां सोई कर रहा है जब एंटर पेस करूँगा तो वो बिल सेम टू सेम वैसे ही ओपन हो जाएगा जैसे मैंने उस बिल को एंट्रि के समय किया था तो मतलब आप डिस्प्ले में डे बुक में आप यह चेक कर सकते हैं कि आपने कौन कौन सी एंट्रि कप किया अब इसमें एक फाइदा हो रहा है माली जे क्रेडिट नोट में चार पीस की बजाए वो सोरी पांच पीस की बजाए चार पीस आपने आपको रिटर्न होए तो यह पर आप यह चोगा गया क्योंकि एक पीस और कम हो गया यह पे पहले पांच पीस थे अब प्टीश हो गया ना तो इस तरही करता हूं आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी लाइक और सेयर करना ना भूले मेरी वीडियो यदि आपको पसंद आती है और यदि आप फर्ष्ट यूजर है या फर्ष्ट वीवर है मेरे इस चैनल के जो आपका ही चैनल है तो आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आपको नोटिफिकेशन के तुरू प्राप्त हो सके जो भी मैं वीडियो डालता हूँ उसके अपडेशन तो मिलते हैं आप से निव वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर